ट्विटर के सह संस्थापक और पूर्व मालिक जैक डोर्सी ने एक इंटरव्यू में हाल ही में कहा कि ट्विटर को किसान आंदोलन को कवर करने और सरकार की आलोचना करने वाले अकाउंट को ब्लॉक करने के लिए भारत सरकार की तरफ से कई अनुरोध प्राप्त हुए। उन्होंने ये भी कहा कि ट्विटर को बंद करने और देश में उसके कर्मचारियों के घरों पर छापे मारने की धमकी भी दी गई। हालाँकि इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी राज्य मंत्री Rajeev Chandrasekhar ने डोर्सी के दावों का जवाब देते हुए कहा कि उनके तहत ट्विटर भारत के कानूनों का बार-बार और लगातार उल्लंघन कर रहा था और कई बार गलत सूचनाओं को फैलाता जा रहा था। इंडियन एक्सप्रेस की खबर के अनुसार ये ध्यान देने वाली बात है कि ट्विटर के नए सीईओ इलॉन मस्क का भी भारत के सोशल मीडिया नियमों के बारे में एक समान विचार हैं, जिन्होंने हाल ही में अप्रैल के महीने में इलॉन मस्क ने कहा था कि वे ट्विटर कर्मचारियों को जेल भेजने का जोखिम उठाने के बजाय सरकार के ब्लॉकिंग आदेशों का पालन करेंगे। अब वापस आते हैं जैक डोर्सी के इंटरव्यू पर। जैक डोर्सी ने यूट्यूब चैनल ब्रेकिंग पॉइंट को सोमवार को देर रात एक इंटरव्यू के दौरान जब ट्विटर के सीईओ के रूप में विदेशी सरकारों से मिले दबाव के बारे में पूछा गया था तो डोर्सी ने कहा, भारत एक ऐसा देश है जिसने किसान आंदोलन के दौरान विशेष रूप से सरकार की आलोचना करने वाले पत्रकारों के अकाउंट पर रोक लगाने के बारे में हमसे कई अनुरोध किए थे और ये भी व्यक्त किया था जैसे हम भारत में ट्विटर को बंद कर देंगे। ये उन्होंने कहा कि सरकार की तरफ से उन्हें एक तरीके से इशारा दिया गया जो कि हमारे लिए एक बहुत बड़ा बाजार है, भारत के लिए उन्होंने ये कहा। जैक डोर्सी ने अपने इंटरव्यू में आगे कहा कि हमें सरकार की तरफ से कहा गया कि हम आपके कर्मचारियों के घरों पर छापे मारेंगे, जो उन्होंने किया भी। ये भी बोला गया कि अगर आप नियम का पालन नहीं करते हैं तो हम आपके कार्यालय बंद कर देंगे और आप देखेंगे कि यही भारत एक लोकतांत्रिक देश है। रिपोर्ट्स के अनुसार 2021 में देश में किसान आंदोलन जब चरम पर था तो केंद्र ने ट्विटर से कथित खालिस्तानी लिंक के लिए लगभग 1200 अकाउंट को ट्विटर से हटाने के लिए कहा था। इससे पहले इसने ट्विटर से 250 से अधिक अकाउंट को बंद करने के लिए भी कहा था। ट्विटर ने कुछ अकाउंट्स को ब्लॉक करके जवाब दिया था, लेकिन बाद में उन्हें अनब्लॉक कर दिया, जिससे आईटी मंत्रालय नाराज भी हो गया था। हालाँकि उसका जवाब सरकार को अच्छा नहीं लगा था, जिसने कहा था कि ट्विटर नियमों का पालन ना करने को सही नहीं ठहरा सकता है। अब आते हैं मई 2021 पे। मई 2021 में प्रधानमंत्री और केंद्र सरकार को बदनाम करने के लिए Congress की साजिश का आरोप लगाते हुए सत्ताधारी पार्टी के नेताओं की कुछ पोस्ट को ट्विटर द्वारा मैनिपुलेटिंग मीडिया बताने के कुछ दिन बाद Delhi Police की स्पेशल सेल की एक टीम, जो कि केंद्रीय गृह मंत्रालय के तहत काम कर रही थी, ट्विटर India के दिल्ली और गुड़गांव कार्यालयों पर नोटिस देने के लिए पहुँच गई थी। जैक डोर्सी के दावों पर प्रतिक्रिया देते हुए Rajeev Chandrasekhar ने कहा कि ट्विटर से कोई भी जेल नहीं गया और ना ही इस प्लेटफॉर्म को बंद किया गया। इस तथ्य के बावजूद वे 2020 से 2022 तक बार बार कानून का पालन नहीं कर रहे थे और आखिरकार जून 2022 में उन्होंने नियमों का पालन करना शुरू किया। चंद्रशेखर ने यह भी कहा कि जैक डोर्सी का काल में ट्विटर को भारतीय कानून को स्वीकार करने में समस्या थी। इनसे ऐसा व्यवहार किया जैसे कि भारत के कानून इस पर लागू नहीं होते हैं। ऐसा उन्होंने कहा कि जैक डोर्सी ने ऐसा व्यवहार किया कि भारत के कानून ट्विटर पर लागू नहीं होते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि एक संप्रभु राष्ट्र के रूप में भारत को ये सुनिश्चित करने का अधिकार है कि भारत में काम करने वाली सभी कंपनियों उसके कानूनों का पालन करें। उन्होंने कहा कि 2021 में किसान आंदोलन के दौरान अकाउंट के संबंध में आदेश जारी करने के लिए केंद्र बाध्य था, क्योंकि बहुत सारी गलत सूचनाएँ और नरसंहार की रिपोर्ट्स थीं जो निश्चित रूप से फर्जी थीं। उन्होंने कहा कि जैक डोर्सी के कार्यकाल में ट्विटर पर पक्षपातपूर्ण व्यवहार करने का स्तर इतना था कि उन्हें भारत में अपने प्लेटफॉर्म से गलत सूचना को हटाने में समस्या हुई। ये तब था जब उन्होंने अमेरिका में ऐसी ही घटनाओं के संबंध में खुद ऐसा किया था। संयोग से इसी अवधि में सरकार द्वारा सोशल मीडिया कंपनियों को जारी किए गए सामग्री पर रोक लगाने के आदेश की संख्या में भी लगभग 2000 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। जैसे कि संसद के साथ साझा किए गए आंकड़ों से हमें पता चलता है, जो भारत में ऑनलाइन सेंसरशिप की बढ़ती प्रवृत्ति को उजागर करता है। संसद के साथ साझा किए गए आंकड़ों से ये जानकारी हमें पता चलती है। 2021 के पहले छः महीने में ट्विटर को विभिन्न भारतीय अदालतों और सरकार द्वारा 4900 से अधिक ट्वीट्स को ब्लॉक करने के लिए कहा गया। ये आंकड़ा उस समय चल रहे किसान आंदोलन पर भड़काऊ ट्वीट साझा करने के संबंध में 250 से भी अधिक अकाउंट को अवरुद्ध करने और कंपनी को सरकार से कोविड 19 से निपटने के सरकार के तरीके की आलोचना करने वाले कुछ ट्वीट हटाने के आदेश में मेल खाता है। जुलाई 2022 में ट्विटर ने अपने मंच पर पोस्ट की गई कुछ सामग्री को हटाने का आदेश देने वाले कुछ सरकारी संदेशों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू की। अधिकारियों द्वारा शक्ति के अनुपातहीन उपयोग का आरोप लगाते हुए कंपनी ने आईटी अधिनियम 2000 की धारा उनहत्तर ए के तहत जारी मंत्रालय के सामग्री अवरुद्ध आदेशों के खिलाफ कर्नाटक हाईकोर्ट का रुख भी किया था। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा नाम याकूत अली है, कैमरे के पीछे हैं देवी दत्त। ये खबर हमारी वेबसाइट पर मौजूद है, आप इसे वहां जाकर पढ़ भी सकते हैं।